फ्रेंड्स, आज मेरे किचन में ना आपको मिलेगी kakorakisabji, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्थ बेनिफिशियल होती है। जैसे कि इसमें इसको खाने से डाइजेशन ठीक रहता है, लीवर ठीक रहता है, हड्डियाँ मजबूत होती है, एंटी एजिंग भी होती है, मतलब आपकी एज को छुपाने वाली भी होती है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी ये मानसून में आती है और आपको बहुत बेनिफिट देती है, लीवर को भी हेल्दी रखती है। तो आज की ये जो रेसिपी है आपके लिए बेनिफिशियल है, तो इसको पूरा देखिएगा। और ये कम तेल मसाले में बनी हुई है तो ये हेल्दी भी है। तो आप इसको इसकी सब्ज़ी या भुजिया भी कह सकते हैं। इसको आप सूखी रोटी के साथ, पूरी के साथ, पराठे के साथ, किसकी के साथ भी खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। तो आइए देखते हैं। यहाँ पर मैंने लिए हैं एक पाव ककोरा। इसमें थोड़े से स्पाइनी हेयर्स होते हैं, देखने पे ये समझ में आते हैं कि इसमें थोड़े थोड़े कांटे हैं, पर ये कांटे नहीं होते हैं, ये सब्जी का ही एक रूप होता है। अगर आपको ये पसंद नहीं है तो आप इस ककोरा के अपर साइड और लोअर साइड को थोड़ा थोड़ा निकाल दीजिए। उसके बाद इसे चाकू की हेल्प से थोड़ा सा इसको खरोच कर इसे साफ़ कर दीजिए। छीलना नहीं है, छीलने से ककोरे में आपको कुछ भी नहीं बचेगा, पूरी चीज़ें निकल जाएंगी। इसलिए जैसा कि मैंने बताया है, आप चाहें तो इस तरह से कर सकते हैं, नहीं तो इसके स्पाइंस को रख भी सकते हैं। इसके बाद हम इसके चार पीस कर देंगे और सारे ककोरों को हमको ऐसे ही चार पीस में काट लेना। आप लंबा भी काट सकते हैं, पर यदि भुजिया बनाना चाहते हैं, इसकी सब्ज़ी सूखी बनाना चाहते हैं, तो इसके लिए आप इसके पतले पीस बनाइए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक ककोड़े के चार पीस किए हैं और उनके भी दो छोटे-छोटे पीस बना दिए हैं। इस तरह से सारे ककोरा को मैंने पूरा काट दिया है। उसके साथ में मैंने प्याज ले लिया, ये लंबी शेप में काटा है और लंबी शेप में ही मैंने इसमें लहसुन लिया है। लहसुन थोड़ा ज़्यादा लेंगे क्योंकि इसमें लहसुन की खुशबू बहुत अच्छी लगती है। अब हम लेंगे एक पैन और इस पैन में आपको लेना है छोटा जो टेबल स्पून होता है उसको चार चम्मच तेल और उसमें ले कटी हुई प्याज और लहसुन, और इसको थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने तक हमें इसको शैलो फ्राई कर लेना है। कई जगहों पे इसे कंटोला की सब्ज़ी भी कहते हैं, spiny gourd भी कहते हैं और साथ में इसे ककोड़ा भी कहते हैं। तो देखिए इसको हमें कम तेल में ही बनाना है, इसीलिए इसे लगातार चलाते जाइए। जब देखिए पूरा ट्रांसपेरेंट दिखने लगेगा तब हम इसमें ऐड करेंगे राई और जीरा। आधा चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, साथ में लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। इन सभी मसालों को डालकर हम अच्छी तरह से चला लेंगे और जब हमारे मसाले एक से दो मिनट भुन जाएंगे तब हम इसमें कटे हुए ककोरा को ऐड कर देंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही इजी है और बहुत हेल्दी है। इसे अगर हम ग्रेवी में या बहुत ज़्यादा मसालों के साथ बनाते हैं तो इसके सारे बेनिफिट्स ख़त्म हो जाते हैं, इसलिए कम मसालों के साथ इसे बनाना चाहिए यदि आप इसके हेल्थ बेनिफिट्स चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसे मिक्स कर लिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर इसे दो मिनट के लिए ढक देंगे। ये बहुत जल्दी पक जाते हैं।
और दो मिनट के बाद जब हम खोल के देखेंगे तो हमारी भुजिया तैयार हो जाएगी, सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। और एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिएगा और नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह की और भी यदि आप कम तेल मसाले की कोई भी रेसिपी चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आप कौन सी रेसिपी चाहते हैं। देखिए हमारे kakorakisabji तैयार हो गई है, इसे सर्व करिए और ये बच्चों को ऐसी भुजिया बना कर दीजिए पराठे के साथ या पूरी के साथ, क्योंकि बच्चे ग्रेवी वाली इसकी सब्ज़ी कम खाते हैं।